नमस्कार, पेप्टेक टाइम मध्य प्रदेश समाचार में आपका स्वागत है। मैं हूँ शिवेंद्र शुक्ला। खबर बीना से है, जहाँ पर एक सीरियल किलर को एडीजे कोर्ट द्वारा आजीवन कारावास की सजा सुनाई गई है। बताया जा रहा है कि अंधविश्वास के चलते इस शख्स ने लगातार मर्डर किए। हालाँकि दो मर्डर में अभी सजा होना बाकी है, जिसका फैसला भी जल्द ही आ जाएगा। डबल मर्डर के मामले में बीना न्यायालय ने सीरियल किलर को आजीवन कारावास की सजा सहित पाँच हजार का जुर्माना लगाया है। दोषी के ऊपर हत्या के दो और मामले न्यायालय में विचाराधीन हैं। हत्याओं के दोषी ने अंधविश्वास के चलते हत्या की वारदातों को अंजाम दिया। न्यायालय में पुलिस गिरफ्त में रमाकांत तिवारी ने चार हत्या कर सनसनी फैला दी थी। अंधविश्वास के चलते साइको किलर रमाकांत को बीना एडीजे कोर्ट ने फैसला सुनाते हुए उसे आजीवन कारावास की सजा सुनाई। न्यायाधीश अनिल चौहान ने दो हत्याओं के दोषी को आजीवन कारावास की सजा सहित पांच हजार रुपए का जुर्माना लगाया है।
घटना दिनांक 11 नौ 2018 का ये मामला है, जिसमें प्रमोद विश्वकर्मा के सर पर पत्थर मार के उसको कुचलकर उसकी निर्मम हत्या की गई थी और ये जिसमें उसको आजीवन कारावास की सज़ा हुई है। दूसरा मामला है थाना बीना का ही, जिसका अपराध क्रमांक 402 आब्लिक अठारह है। ये शास्त्री वार्ड बीना एक नंबर स्कूल के पास की घटना है। इसमें भी एक सुल्तान नाम के व्यक्ति के सर पर पत्थर मारकर निर्मम उसकी हत्या की गई थी और इसी प्रकार उसने अन्य दो हत्याएँ और की हैं, जिसका प्रकरण अभी माननीय न्यायालय के समक्ष विचाराधीन है। जब अभियुक्त रमाकांत न्यायालय में अभियुक्त परीक्षण के लिए आया था, उस समय यहाँ पे कई लोग बैठे हुए थे। उन्होंने पूछा कि ये इतने मर्डर आपने क्यों किए हैं, तो उसने बताया कि वह कुल 11 हत्याएँ करना चाहता था और जिसमें से वो चार ही कर पाया।